नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं यश राज तिवारी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं प्रोफ़ेशनल एस्ट्रोलॉजी पर। आज मैं आप सभी के सम्मुख उपस्थित हुआ हूं मार्च 2024 के मासिक राशिफल को लेकर। इस मासिक राशिफल में हम चर्चा करने जा रहे हैं आपके कार्यक्षेत्र के विषय में, आपके आर्थिक पक्ष के विषय में, आपके पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन, संतान सुख के विषय में, साथ ही साथ किन सावधानियों को आपको मार्च 2024 में रखना चाहिए इसके विषय में मैं आपको बताने जा रहा हूं, ताकि आप अपने मार्च 2024 मंथ को और भी श्रेष्ठ बना सकें। जैसा कि आप सभी दर्शक जानते हैं, जो राशिफल का कार्यक्रम होता है वो मैं आपको आपकी चंद्र राशि के आधार पर बताता हूं, यानी कि आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस भी राशि में बैठे हैं वही आपकी चंद्र राशि है और उसी राशि के आधार पर आप इस राशिफल को देख सकते हैं। इसके साथ ही साथ यदि आप अपनी चंद्र राशि के विषय में नहीं जानते हैं तो आप अपनी नाम राशि के आधार पर भी इस राशिफल को देख सकते हैं। नाम राशि का जो चार्ट है वो आपको वर्तमान समय पर स्क्रीन पर दिख रहा है, तो आप उस चार्ट के हिसाब से इस वीडियो को पॉज करके अपनी नाम राशि के विषय में भी जान सकते हैं। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इस कार्यक्रम से यदि आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि उनका भी लाभ हो और उसका माध्यम आप बने। जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि जो राशिफल का कार्यक्रम होता है वो गोचर पर निर्भर करता है और गोचर मौसम की तरह होता है, यानी कि आपकी जन्म कुंडली की प्लेनेटरी पोजीशंस, आपकी जन्म कुंडली की दशाओं के हिसाब से गोचर का फल कथन ऊपर नीचे हो जाता है। तो यदि आप अपनी जन्म कुंडली का संपूर्ण विश्लेषण कराना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के नीचे दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क करके पर्सनल अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं, जहां पर आपकी जन्म कुंडली के विषय में व्यक्तिगत रूप से चर्चा हो जाएगी। अब हम बिना विलंब किए अपने आज के इस कार्यक्रम की शुरुआत करें, उससे भी पहले मैं आपको मार्च 2024 में जो भी ग्रहों का गोचर चेंज होने वाला है उससे अवगत करा देता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बुध चंद्रमा के बाद में सबसे शीघ्र राशि परिवर्तन करने वाले प्लैनेट हैं और ये मीन राशि में प्रवेश करने वाले हैं 7 मार्च 2024 से और 26 मार्च 2024 तक बुध मीन राशि में ही रहने वाले हैं। इसके बाद ये मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बुध के बाद में यदि हम शुक्र की चर्चा करते हैं तो शुक्र जो हैं वो 7 मार्च 2024 को कुंभ राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। सूर्य को अगर देखते हैं तो मीन राशि में ये प्रवेश करेंगे 14 मार्च 2024 के बाद में और मंगल का राशि परिवर्तन 15 मार्च 2024 को होगा। वो अपनी उच्च राशि मकर राशि को छोड़ करके शनि की मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो यही कुछ चार ग्रहों का गोचर इस मंथ में होने जा रहा है। इन्हीं के आधार पर मूलतः आपका मासिक राशिफल होने जा रहा है। बाकी जो वार्षिक राशिफल है फरवरी 2024 का, जिसमें राहु, गुरु और शनि के गोचर पर विशेष रूप से चर्चा की गई है, उसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर के आप वो भी चेक कर सकते हैं। अब हम बिना विलंब किए अपने आज के इस कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। अब हम चर्चा प्रारंभ करते हैं राशियों के क्रम में दसवीं राशि अर्थात मकर राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है मार्च 2024 का ये मंथ। मकर राशि के जातकों के लिए यदि हम देखें तो बुध का जो गोचर है वो तीसरे भाव में होने जा रहा है राहु के साथ में। तीसरे भाव में बुध और राहु की युति होना अच्छा ही माना जाएगा, क्योंकि भाग्येश का संबंध पराक्रम भाव से है। इस मंथ में आप जितना पराक्रम करेंगे, जितना मेहनत करेंगे, उतना ही आपको आपके भाग्य का साथ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। धार्मिक यात्राएं होती हुई दिखाई दे रही हैं, धर्म कर्म के प्रति आपका रुझान बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। नवम भाव का स्वामी राहु के साथ में जरूर है, परंतु जो नवमेश के आपके डिस्पोजिटर हैं वो केंद्र में है, जिसके चलते कोई बहुत ज़्यादा चिंता नहीं है। परंतु हाँ, बोल बोलने से पहले थोड़ा सा तौल करके बोलिएगा, क्योंकि द्वितीय भाव में सूर्य का गोचर भी है आपके फोर्टीन्थ मार्च तक, जिसके चलते वाणी की कड़वाहट आती हुई दिखाई दे रही है, तो उस पर आपको ध्यान रखना है, नहीं तो वाणी की वजह से आपके कई काम बिगड़ सकते हैं। बाकी बुध के गोचर को लेकर के कोई बहुत ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। तीसरा भाव जो है वो आठवें से आठवां है और वहाँ पर बुध नीच राशि में राहु के साथ संचरण कर रहे हैं, तो यदि आपको त्वचाजन्य रोग है तो आपको उसका ध्यान रखना चाहिए। यदि स्किन से संबंधित कोई भी परेशानी आती है तो डॉक्टर से जाकर के मिल लीजिएगा। अगर हम शुक्र के गोचर की चर्चा करते हैं तो शुक्र आपके लिए पंचमेश होकर के द्वितीय भाव में और कर्मेश होकर के द्वितीय भाव में जाकर के बैठे हुए हैं। एक तरह से महाधनी योग है और धन के पॉइंट ऑफ व्यू से मकर राशि के जातकों के लिए मार्च 2024 का मंथ काफी अच्छा होता हुआ दिखाई दे रहा है। भाषण कला योग का निर्माण भी आपकी कुंडली में, गोचर कुंडली में बन रहा है, अर्थात आप अपनी बातों से किसी को भी शीघ्र प्रभावित कर सकते हैं। परंतु परेशानी क्या है, द्वितीय में सूर्य का भी गोचर है, तो आप ऐसा भी बोल सकते हैं जिससे चार लोग तो खुश हो परंतु आठ लोग आपके शत्रु बन जाएं। तो आपको बहुत नियंत्रण अपनी वाणी पर रखना है, नियंत्रण रखते हुए ही चीज़ों को आपको बोलना है। मंगल का गोचर परिवर्तन होने वाला है फिफ्टींथ मार्च तक, परंतु तब तक वो आपकी राशि पर ही है। अब मंगल का राशि पर होना, लग्न में होना आपके क्रोध को वृद्धि, क्रोध में वृद्धि कराएगा। धनागमन के लिए तो अच्छा होगा ये, क्योंकि लाभेश लग्न में है तो इनकम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो अच्छा है, परंतु क्रोध की वृद्धि होगी, कई बार झुंझलाहट भी हो सकती है, इम्पेशेंसी भी हो सकती है, उस वजह से आप परेशानी में पड़ सकते हैं। तो क्रोध पर नियंत्रण रखते हैं अगर, वाणी पर नियंत्रण रखते हैं अगर, तो मार्च 2024 आपके लिए ओवरऑल मुझे ठीक दिखाई पड़ता है। धन के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा है, धन धर्म कर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अच्छा ही जाता हुआ दिखाई दे रहा है। शुक्र और शनि की युति जन्म कुंडली के द्वितीय भाव में होगी तो अपने चरित्र पर आपको नियंत्रण रखना चाहिए और अपनी पत्नी की भावनाओं का सम्मान करना चाहिए। ये आपके लिए एक सलाह आती हुई यहाँ से दिखाई दे रही है। सूर्य का राशि परिवर्तन जो होगा वो सूर्य मीन राशि में प्रवेश करेंगे फोर्टीन्थ ऑफ मार्च के बाद में। अब अष्टम पति का जाकर के तीसरे भाव में गोचर करना अच्छा माना जाता है, इसमें कहीं कोई परेशानी नहीं है। तीसरे भाव में सूर्य, आप इस मंथ में जिन भी चीज़ों को ठान लेंगे, स्पेशली फोर्टीन्थ के बाद में, उन चीज़ों को आप पा भी लेंगे आने वाले एक महीने के अंदर अंदर। तो सूर्य का गोचर तीसरे भाव में जाना आपके पराक्रम में वृद्धि को ही शो करता है और उस पराक्रम के सहारे ही आपको आपके भाग्य का साथ मिलेगा और उससे आपके काम बनते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। बस बात इसी, बस ध्यान इसी बात का रखना है कि वाणी की कड़वाहट ना हो ज़्यादा और क्रोध पर आप अपने नियंत्रण रखें। चौथी चीज़, सूर्य का गोचर तीसरे भाव में राहु के साथ में होगा तो कंधों में दर्द की शिकायत आपको देखने में मिल सकती है। तो एक चीज़ ये है, अतः आप एक्सरसाइज इत्यादि करें, व्यायाम करें, प्राणायाम करें तो आपको इससे काफ़ी हद तक लाभ देखने में मिलेगा। और पिता के स्वास्थ्य में परेशानियां हो सकती हैं तो पिता की सेहत का आपको ध्यान रखना चाहिए। मंगल का राशि परिवर्तन जैसा मैंने बताया कि फिफ्टींथ के बाद में होने वाला है, मंगल आपके द्वितीय भाव में गोचर करेंगे। अब लाभेश का द्वितीय भाव में जाना महाधनी योग है और धन के लिए मैंने पहले ही कहा है कि धन के लिए तो मकर राशि के जातकों के लिए ये मंथ काफ़ी बेनिफिशियल है, परंतु मंगल भी यदि द्वितीय भाव में होते हैं तो कहीं ना कहीं वाणी की कड़वाहट को प्रदर्शित करते हैं। मंगल की दृष्टि पंचम भाव पर है तो वो भाव संतान का है, और मंगल की दृष्टि में भी कहीं ना कहीं एक एकाधिपत्य होता है, एक डोमिनेंसी होती है। तो आप अपनी वाणी की कड़वाहट की वजह से अपनी संतान के साथ में भी संबंधों को खराब कर सकते हैं। बाकी पिता के साथ भी संबंधों में कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव आते हुए दिखाई दे रहे हैं, नहीं तो पिता के स्वास्थ्य में परेशानी आते हुए दिखाई दे रही है, तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखें। आर्थिक पक्ष से अच्छा है, स्वास्थ्य में थोड़ा सा ध्यान, माता पिता की सेहत का ध्यान रखें, स्पेशली क्रोध पर नियंत्रण रखें और अपनी बोली पर आपको सबसे ज़्यादा नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। कार्यक्षेत्र के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ठीक है, बॉस के साथ में संबंधों में थोड़ी सी परेशानी देखने में मिल सकती है क्योंकि सूर्य राहु की युति है, अतः अगर वाणी पर नियंत्रण रखेंगे, थोड़ा सा सहन कर लेंगे तो कोई बहुत ज़्यादा चिंता होती हुई नहीं दिखाई देती। कुछ उपाय मैं आपको बताता हूँ, उन उपायों को करिए। उन उपायों को करने से आप अपने मार्च 2024 को और श्रेष्ठ बना सकते हैं। जैसे कि आपको नित्य जलाभिषेक करना चाहिए, नित्य शिव जी के मंदिर में जाकर के या घर में ही अगर शिवलिंग है आपके तो नित्य जलाभिषेक करिए ताकि आपको थोड़ी मानसिक शांति उससे मिले, क्योंकि आपको वर्तमान समय में शनि की साढ़े साती की अंतिम ढैया चल रही है और चतुर्थ में गुरु भी है और शनि की दृष्टि भी पड़ रही है। तो नित्य जलाभिषेक करिए, प्राणायाम करिए और हनुमान जी की अत्यधिक आराधना करिए, जो कि मैंने आपको वार्षिक राशिफल में भी बताई है। तो उसी तरह से हनुमान जी की पूजा करना, हनुमान चालीसा का 3 बार पाठ करना, मंगलवार और शनिवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में जाकर के दर्शन करना, शनिजन्य पीड़ाओं से आपको मुक्ति मिलेगी, उनमें कमी आएगी, आपका मन थोड़ा शांत होगा। जब मन शांत होगा तो उग्रता वैसे ही कम हो जाएगी, उग्रता कम हो जाएगी तो वाणी भी अपने आप शांत हो जाएगी। तो ओवरऑल मार्च 2024 मकर राशि के जातकों के लिए अच्छा जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो प्रिय दर्शकों, ये था मकर राशि के जातकों के लिए मार्च 2024 का राशिफल। आशा करता हूँ कि मकर राशि के जातक मेरे द्वारा बताए गए इस राशिफल के कार्यक्रम से संतुष्ट होंगे। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम से आपका कुछ भी लाभ हो रहा है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि उनका भी लाभ हो और उसका माध्यम आप बने। आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही रखते हैं। नमस्कार।